नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे RG support boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप लोग व्हाट्सएप पर किसी को भी कोई मैसेज भेज रहे हो और अगर वो नहीं जा रहा है तो उस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हो, वो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं और ले चलता हूं अपने फ़ोन के स्क्रीन पर, वहां पर आप लोगों को अच्छी तरीके से समझा देता हूँ। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग व्हाट्सएप पर किसी को भी मैसेज करते हो और ऐसे में अगर आपका मैसेज नहीं जा रहा है, चाहे फ़ोटो वीडियो कुछ भी अगर आप भेज रहे हो, अगर वो नहीं जा पा रहा तब आप क्या कर सकते हो। यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैं मैसेज टाइप कर रहा हूँ आपके सामने, आप देख सकते हो यहाँ पर एक भी मैसेज नहीं जा रहा है। यहाँ पर देख सकते हो जब मैसेज चला जाता है तो यहाँ पर एक टिक लग जाता है, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो कोई टिक नहीं लग रहा है, कोई मैसेज अभी नहीं गया है, ठीक है। तो ये देख सकते हो। अब आपको क्या करना है, कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो, वो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सबसे पहले तो अपना व्हाट्सएप अपडेट किया है नहीं किया वो आपको चेक करना होगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले चेक कर लेना, व्हाट्सएप को यहाँ पर सर्च करना है। जैसे मैंने व्हाट्सएप सर्च किया और यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ पर अगर कोई अपडेट का ऑप्शन मिलता है तो आपको अपडेट करना है, अगर नहीं है तो आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स के अंदर आना है और यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले एप्लीकेशन एंड परमिशंस के अंदर आना है, ऐप मैनेजर में आना है और यहाँ पर आने के बाद फिर आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको व्हाट्सएप को ढूंढना होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर लोडिंग लिख के आ रहा है तो अभी जितने भी ऐप्स हैं वो सारे लोडिंग होते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमारे सामने व्हाट्सएप आ जाएगा, ये देख सकते हो सबसे लास्ट में। तो हम व्हाट्सएप के अंदर आएंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको फोर्स स्टॉप करना है, उसका परमिशंस वगैरह चेक कर लेना है। अगर परमिशंस आपने दे रखी है उसके बाद भी अगर आपको कोई मैसेज नहीं जा रहा है तब आपको क्या करना है, तो आपको अपना इंटरनेट जो उसको चेक करना है, जो आपका डाटा है वो तो नहीं ख़त्म हो गया है। आपको जैसे यूट्यूब के अंदर जाना है या फिर किसी अदर एप्लीकेशन में जाना है और वहाँ पर आपको नेट यूज़ करके देखना है। फॉर एग्जांपल यूट्यूब पर कोई आप वीडियो देख सकते हो ऑनलाइन, या फिर प्ले स्टोर से कोई भी ऐप डाउनलोड करके देख सकते हो, डाउनलोड हो रहा है नहीं हो रहा है। अगर डाउनलोड होगा तो मान लीजिए आपका इंटरनेट सही चल रहा है लेकिन आपके व्हाट्सअप के अंदर नहीं चल रहा है, तब आपको लास्ट में जो ये कदम उठाना है सबसे लास्ट में उठाना है, जब आपका कोई चारा ना बचे, जब आप सब कुछ करके थक जाओ, तब आपको इंटरनल स्टोरेज के अंदर आना है, clear data and clear cache करना है। इससे आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड वन परसेंट सॉल्व हो जाएगी अगर ऐप की दिक्कत होती है तो। और हाँ, याद रखना, जब आप क्लियर डाटा करोगे तो ऐसे में जो आपकी व्हाट्सअप चैट है वो भी डिलीट हो जाएंगी, ठीक है। आपको दोबारा से ही अकाउंट लॉगिन करना होगा, तो इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है, क्लियर डाटा करने से पहले। इसीलिए मैंने इस चीज़ को सबसे लास्ट में बताया है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ comment करके ज़रूर बताना।